Hey guys, this is Preeti. आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इकोनॉमिक सर्वे दो हज़ार अठारह उन्नीस। बात आती है कि आज ही के डेट में हम लोग इसको क्यों डिस्कस करेंगे। मैंने आपसे कुछ टाइम पहले एक क्वेश्चन पूछा था कि हमारा जो बजट है, नई सरकार का बजट है, इसको कब पेश किया जाएगा। तो काफ़ी लोगों ने आंसर दिया था कि बजट पाँच जुलाई को पेश किया जाएगा। और हम सभी लोग जानते हैं कि हमारी जो वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमण, वो बजट को संसद में पाँच जुलाई को पेश करेंगे। अब इसके लिए क्या क्या चीज़ें हो सकती है, जैसे अगर आपको बताना हो कि अपने बजट में, अगर मान लीजिए आपका घर है, आप अपने घर में आने वाले टाइम के लिए बजट अपना फिक्स कर रहे हैं, तो आप क्या करेंगे? आप पूरा सर्वे करेंगे कि हाँ मेरा मंथली खर्च कितना है या फिर ईयरली खर्च कितना है, एंड मेरे पास इनकम कितनी है, कितना एक्सपेंस करना है, क्या एक्सपेंस करने के बाद मेरा एक्सपेंस मेरे इनकम से ज़्यादा है। तो ये जो सारी चीज़ें होती हैं, ये सभी चीज़ें हमारा इन्वॉल्व होती हैं इकोनॉमिक सर्वे में। इसलिए बजट के एक दिन पहले इकोनॉमिक सर्वे पेश किया जाता है, जिससे कि बजट में जो भी हमें अपने प्रोग्राम्स बनाने हैं वो क्लियर हो कि अगर हम ऐसा कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं। ठीक है, तो आइए बात करते हैं हम लोग इस बार का जो बजट पेश किया गया है वो किया गया, सॉरी इस बार का जो इकोनॉमिक सर्वे है इसको संसद में पेश किया हमारी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने चार जुलाई दो हज़ार उन्नीस को, और आज है हमारा पाँच जुलाई, आज के दिन बजट पेश होगा। तो आने वाले टाइम में आपके पास चीज़ों को याद रखने के लिए बहुत से टॉपिक्स आने वाले हैं, तो ध्यान से इसको पढ़िएगा। अब बात आती है तो क्या निर्मला सीतारमण ने इसको बनाया है पूरा इकोनॉमिक सर्वे? एक दो दिन में तो इकोनॉमिक सर्वे बनाया नहीं जाता है। हाँ, इन्होंने नहीं बनाया, इन्होंने सिर्फ पेश किया है। इसको बनाया गया है मुख्य आर्थिक सलाहकार के वी सुब्रमण्यम द्वारा। नाम याद रखिएगा, arthik survekshan दो हज़ार उन्नीस को किसने तैयार किया है? के वी सुब्रमण्यम। अब देखिए इनकी जो आयु है ना, अभी अगर इनके इन्होंने जो प्लान्स दिए हैं इकोनॉमिक सर्वे में, इन पे काम किया जाए तो इनकी आयु पैंसठ प्लस हो जाएगी। तो इसके लिए क्या किया गया है कि जो भी मुख्य आर्थिक सलाहकार हैं उनका एज बढ़ाने की बात हो रही है, ठीक है, कि उनकी एज पैंसठ साल से अधिक हो जाए, ठीक। और इसके लिए किसका उदाहरण दिया गया है? जर्मनी का, अमेरिका का, ब्रिटेन का, चीन का, इन सहित कई देशों का उदाहरण दिया गया है कि जो इनकी आयु होती है मुख्य आर्थिक सलाहकार की, इसको बढ़ा दिया जाए। ओके, याद रखिएगा। पेश किसने किया? निर्मला सीतारमण ने चार जुलाई को, पाँच जुलाई को बजट पेश होगा। तैयार किसने किया है? मुख्य आर्थिक सलाहकार के वी सुब्रमण्यम ने इसको तैयार किया है। अब हम लोग सबसे पहले जानेंगे कि आर्थिक सर्वेक्षण कहते किसे हैं। फिर जो देखिए ये एक ओवरव्यू है, ठीक है, कि हर इंसान इसको पढ़ के समझ सके कि आर्थिक सर्वेक्षण क्या होता है या किस तरह के क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं।
पढ़ते हैं, आर्थिक मामलों के विभाग, भारत का वित्त मंत्रालय, केंद्रीय बजट से पहले हर साल संसद में आर्थिक सर्वेक्षण प्रस्तुत किया जाता है। तो ये मैंने आपको बता दिया। बात आती है इसको कैसे तैयार किया जाता है, तो मुख्य आर्थिक सलाहकार और वित्त मंत्रालय के मार्गदर्शन में इसको तैयार किया जाता है। या हमारी जो कंट्री है उसके वार्षिक वार्षिक आर्थिक विकास पर अवलोकन करता है। ठीक है, क्या क्या है इसमें? वित्त मंत्रालय, भारत सरकार, आर्थिक सर्वेक्षण का एक प्रमुख वार्षिक दस्तावेज पिछले बारह महीनों में भारतीय अर्थव्यवस्था के विकास की समीक्षा करता है। मतलब लास्ट वन ईयर में हमने जो भी आर्थिक विकास किया है या कुछ लॉस किया है, ये उन सभी चीज़ों की समीक्षा करता है, जिसके बेस पे हम बजट सत्र के दौरान जो भी हमें इम्पोर्टेंट डिसीजंस लेने होते हैं उसमें ये हमारी हेल्प करता है। तो I think आपको क्लियर हो गया होगा कि इकोनॉमिक सर्वे किसे कहते हैं। अब हम लोग बात करते हैं इस बार के इकोनॉमिक सर्वे की। तो जो मोदी गवर्नमेंट है उसका यह पहला आर्थिक सर्वेक्षण है जिसे संसद में पेश किया गया है। ये जो इसका कार्यकाल है इसका पहला आर्थिक सर्वेक्षण है और इसमें कहा गया है कि दो हज़ार उन्नीस बीस में विकास दर में तेजी आएगी और इसके साथ ही अर्थव्यवस्था कितनी होगी, सेवन परसेंट होगी। ठीक है, सात फीसदी विकास दर का अनुमान है इस बार और ये करते ही भारत दुनिया का सबसे तेजी से आगे बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था बनेगा। पिछले साल की अगर हम लोग बात करें तो जो हमारी जी डी पी की वृद्धि दर थी वो पाँच साल के न्यूनतम स्तर पे थी। कितनी थी? छह पॉइंट आठ परसेंट। और अभी हमने क्या कहा है कि इस साल यह कितना होगा, सेवन परसेंट होगा। सेवन परसेंट अगर इंक्रीमेंट का बात करें तो सेवन परसेंट इंक्रीमेंट का मतलब ये है कि भारत दुनिया में सबसे तेज़ी से आगे बढ़ता रहेगा, जबकि अगर हम लोग ग्लोबली इसके ग्रोथ की बात करें तो ग्लोबल ग्रोथ इसका कम होगा। तो याद रखिएगा पिछले साल सिक्स पॉइंट एट परसेंट रही थी लास्ट फाइव ईयर में, एंड this year यह कितना होगा, सेवन परसेंट होगा। याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन बनेगा हमारा। अब आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार उन्नीस के इम्पोर्टेंट बातों पे आते हैं। देखिए इसमें क्या है, पहला कि अगर भारत, इसमें याद रखिएगा, इफ भारत दो हज़ार चौबीस से पच्चीस तक फाइव ट्रिलियन की इकोनॉमी बनना चाहता है तो उसके लिए उसकी अर्थव्यवस्था को आठ प्रतिशत की सतत वास्तविक जी डी पी विकास दर की ज़रूरत है। मतलब मतलब अगर हम फाइव ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनना चाहते हैं तो हमें एट परसेंट से ग्रोथ करना होगा, जबकि अभी इकोनॉमिक सर्वे में क्या कहा गया कि भारत की जो ग्रोथ होगी वो कितनी होगी, सेवन परसेंट होगी इसी ईयर दो हज़ार उन्नीस बीस में। इसके अलावा है कि वित्त वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस में मांग बढ़ेगी और मांग जब बढ़ेगी तो जो इन्वेस्टमेंट है वो भी बढ़ेगा। किसी चीज़ को, अच्छा ये बताइए, अगर मान लीजिए आप कुछ बना रहे हैं, मान लीजिए हम बता रहे हैं आप ग्लास बना रहे हैं, ठीक है, अब ग्लास की मांग जब बढ़ेगी तो इन्वेस्टमेंट भी तो बढ़ेगा, ग्लास बनाने के लिए इन्वेस्टमेंट तो करना होगा ना। तो वही है हमारा कि दो हज़ार उन्नीस बीस में मांग बढ़ेगी और मांग के साथ साथ इन्वेस्टमेंट भी बढ़ेगा, ये दोनों प्रोपोर्शनल है एक दूसरे के, ठीक है।
उसके बाद है हमारा वित्त वर्ष उन्नीस बीस में तेल की कीमतों में गिरावट देखी जाएगी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वित्त वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस में तेल की कीमतों में गिरावट देखने को महसूस किया जाएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। अब समीक्षा की बात करें तो इसमें एम एस एम ई जो हमारा सूक्ष्म मध्यम एवं लघु उद्योग है उसमें अधिक लाभ अर्जित करने, रोजगार जुटाने और उत्पादकता बढ़ाने के लिए विकास योग बनाने पर ध्यान दिया गया है कि हम क्या करें, रोजगार को अधिक बढ़ाएं और उत्पादकता को भी बढ़ाएं। ठीक, फिर अब बात आती है फिस्कल डेफिसिट की, क्योंकि आपको पता है कि जो भारतीय अर्थव्यवस्था है वो घाटे की अर्थव्यवस्था है। इसमें क्या किया जाता है कि जब भी बजट बनता है तो उसमें एक्सपेंस इतना ज़्यादा हो जाता है। घाटे की अर्थव्यवस्था का सीधा सा मतलब क्या है कि एक्सपेंस इतना ज़्यादा है जो कि इनकम से कम है, और इसीलिए कहा जाता है कि जो भारत की इकोनॉमी है वो कैसी है, घाटे की वित्त व्यवस्था पर काम करता है। बाद में इसका कलेक्शन होता है। ठीक है, अभी जैसे हमने बना दिया, हमारे पास बीस रुपए की कमाई, हमने पचास रुपए खर्च करने का पूरा एक बजट बना दिया है, तो इसकी कमाई हम बाद में करेंगे। इसलिए क्या है, राजकोषीय घाटा पाँच पॉइंट आठ परसेंट रहने का अनुमान है। अच्छा, ये कैसे पॉसिबल है? पॉसिबल ऐसे है कि जो टैक्स पेयर हैं उनकी संख्या में वृद्धि हुई है, अभी आगे हम लोग देखेंगे। और जबकि दो हज़ार अट्ठारह की बात करें तो वह कितने परसेंट था, सिक्स पॉइंट फोर परसेंट। ठीक, तो फिस्कल डेफिसिट कितना होगा, पाँच पॉइंट आठ परसेंट रहने का अनुमान है दो हज़ार अठारह उन्नीस में, और दो हज़ार अठारह में कितना था, सिक्स पॉइंट फोर परसेंट। ठीक है, चलिए बात करते हैं हम लोग टैक्स कलेक्शन की। तो डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन में तेरह पॉइंट चार परसेंट की बढ़ोतरी दर्ज की गई है, जबकि कॉर्पोरेट टैक्स कलेक्शन भी काफ़ी अच्छा हुआ है। अच्छा, टैक्स कलेक्शन से मैं आपको एक चीज़ बता दूं, देखिए टैक्स कलेक्शन में ये हुआ है कि एक नया योजना लाया गया है, ठीक, जिसमें क्या किया जाएगा, हर जिले में जो टॉप टेन करदाता होंगे उनको एयरपोर्ट पर, टोल बूथ पर वी वी I P सुविधाएं दी जाएंगी। ठीक है, और जो इमिग्रेशन काउंटर होगा एयरपोर्ट पर उनको अलग लाइन पे रखा जाएगा और उनके बोर्डिंग में प्राथमिकता दी जाएगी और सड़क पर फास्ट लोन फास्ट लेन जैसी सुविधा भी दी जाएगी। ऐसा अगर किया जाएगा तो लोगों के अंदर टैक्स पे करने की प्रवृत्ति बढ़ेगी, तो इसको याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ एक चीज़ और याद रखिएगा, ठीक, कहा तो जा रहा है कि जो बिहार, झारखंड और यूपी जैसे राज्य हैं, यहाँ पे कई राज्य ऐसे होंगे जहाँ पर युवा ज़्यादा होंगे। ठीक है, दो हज़ार इक्कीस तक युवा ज़्यादा हो जाएंगे, तो इसको भी याद रखिएगा।
उसके बाद हम लोग बात करेंगे arthik survekshan के अनुसार कामकाजी आयु वर्ग की आबादी हर साल करीब सत्तानवे लाख बढ़ने का अनुमान है, जबकि दो हज़ार तीस से कामकाजी आयु वर्ग के लोगों की संख्या हर साल बयालीस लाख तक बढ़ने का अनुमान है। मतलब इस अब बयालीस लाख कैसे बढ़ेगा, मतलब जो मैक्सिमम लोग रहेंगे उनको रोजगार दे दिया जाएगा। और अभी जो आपने अनएम्प्लॉयमेंट रेट पढ़ा होगा तो पढ़ा होगा कि पैंतालीस ईयर में हाईएस्ट रेट था दो हज़ार अठारह में अनएम्प्लॉयमेंट रेट। तो इसके लिए गवर्नमेंट को एक अच्छा कदम उठाना होगा। और अब जब बजट आएगा तो हम लोग बजट में पढ़ते हैं कि देखिए क्या क्या कदम उठाए गए हैं। ओके, नेक्स्ट है हमारा कि दो हज़ार अठारह उन्नीस में आयात पंद्रह प्रतिशत होगा जबकि निर्यात साढ़े बारह प्रतिशत होगा। ठीक है, याद रखिएगा आयात कितना होगा पंद्रह दशमलव चार प्रतिशत और निर्यात कितना होगा साढ़े बारह प्रतिशत होगा निर्यात। थोड़ा बहुत खा पी के ख़त्म कर लेंगे तो निर्यात क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ठीक है, याद रखिएगा। इसके अलावा बताया गया है कि देश में विदेशी मुद्रा भंडार अभी सर्वोच्च स्तर पर है। अगर हम लोग भारत के विदेशी मुद्रा भंडार की बात करें तो अभी ये कैसा है, सर्वोच्च स्तर पर है। और जबकि यह दो हज़ार अठारह उन्नीस में चार सौ बारह दशमलव नौ अरब डॉलर रहने का अनुमान है। इसको याद रखिएगा, दो हज़ार अठारह उन्नीस में कितना होगा, चार सौ बारह दशमलव नौ अरब डॉलर। ठीक, फिर हम लोग बात करते हैं स्वच्छ भारत मिशन की। इम्पॉर्टेंट है स्वच्छता, जलवायु परिवर्तन, ये सब इस समय के काफ़ी इंपॉर्टेंट मुद्दे हैं। तो इसमें देखिए लोगों को काफ़ी ध्यान से पढ़ना होगा। देखिए है क्या कि जो शौचालयों की पहुंच है परिवारों तक उसको तिरानवे पॉइंट एक परसेंट है। वह कितना है, तिरानवे पॉइंट एक परसेंट है शौचालयों की पहुंच। जिन लोगों की शौचालयों तक पहुंच है उनमें से करीब छियानवे पॉइंट सात परसेंट ग्रामीण भारत उनका उपयोग भी कर रहे हैं। क्योंकि ये मैटर नहीं करता है कि कितने जगह शौचालयों की पहुंच है, मैटर ये करता है कि कितने लोग इसको यूज़ कर रहे हैं। तो इसको यूज़ किया जा रहा है छियानवे पॉइंट छह परसेंट भारतीयों के द्वारा। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें तो तीस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में हंड्रेड प्रतिशत व्यक्तिगत घरेलू शौचालय की कवरेज है। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। अब हम लोग आ जाते हैं कृषि पे। कृषि की बात करें तो देखिए कृषि में हमारा है सकल पूंजी निर्माण जी एस एफ दो हज़ार सत्रह अठारह में कृषि क्षेत्र में सकल पूंजी बारह दशमलव दो परसेंट और घटा, और दो हज़ार सत्रह अठारह में यह पंद्रह दशमलव छः प्रतिशत रहा था। ठीक है, इसको याद रखिएगा कितना घटा है, बारह दशमलव दो प्रतिशत घटा है। फिर अगर हम लोग बात करें कृषि क्षेत्र में महिलाओं की भागीदारी की तो दो हज़ार पाँच छः की अवधि के ग्यारह दशमलव सात परसेंट की तुलना में दो हज़ार पंद्रह सोलह में यह बढ़ के कितना हो गया है, तेरह दशमलव नौ प्रतिशत हो गया है। साथ ही साथ अगर हम लोग बात करें छोटे और सीमांत किसानों में ऐसी महिलाओं की संख्या अट्ठाईस परसेंट हो गई, तो इसको याद रखिएगा कृषि क्षेत्र में महिलाओं की भागीदारी दो हज़ार पंद्रह सोलह में बढ़कर तेरह दशमलव नौ प्रतिशत हो गई है और छोटे और सीमांत किसानों की बात करें तो यह अट्ठाईस प्रतिशत रही है। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
नेक्स्ट है हमारा कि आर्थिक सर्वेक्षण में भविष्य में गंभीर जल संकट की ओर इशारा किया गया है और दो हज़ार पचास तक भारत में पानी की किल्लत एक बड़ी समस्या हो जाएगी। तो ये अगर आप करंट अफेयर पढ़ते हैं तो ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर होती जाती हैं वन बाय वन। जैसे मैंने आपको बताया कि टॉप ट्वेंटी जहाँ पे पानी का स्तर न्यूनतम है उसमें चार भारतीय शहर शामिल है। इसके अलावा भारत में शिमला और कर्नाटका के दो ऐसे ज़िले हैं जो क्या करेंगे, दो अभी इस समय जीरो डे की जीरो डे पर आने वाले। जीरो डे का मतलब क्या है कि जब शहर में किसी भी नल से पानी ना आए, ठीक है, एक ज़बरदस्ती पानी, एक अपने खुद से पानी, मतलब पानी का लेवल हाई हो, लेकिन जब शहर में इस तरह से पानी ना आए तो उसे क्या कहा जाता है, जीरो डे के रूप में मनाया जाता है। उसके बाद अगला है हमारा कि दो हज़ार अठारह उन्नीस में खाद्यान्न उत्पादन कितना रहेगा, तो अट्ठाईस दशमलव तीन चार करोड़ टन होगा खाद्यान्न उत्पादन, जबकि कृषि, वानिकी और मत्स्य पालन में दो पॉइंट नौ परसेंट की वृद्धि दर्ज की जाएगी। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। I hope कि वीडियो अच्छा लगा होगा। ये तो हमारा क्या था, ये हमारा डिटेल में था। अब इस पे किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें। इसको ज़्यादा लोग देखेंगे तो हम भी क्या करेंगे कि हमें भी पढ़ाने में अच्छा लगता है, तो हम आपको इसका एक प्रॉपर एम सी क्यू फॉर्मेट देंगे कि हाँ किस इस क्वेश्चन में एम सी क्यू कैसे आता है। अभी आज हमारा बजट भी आ जाएगा, तो बजट भी हमारा एक लेंदी टॉपिक हो जाएगा, बजट में भी हमें एनालिसिस करना होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। Thank you friends, thank you so much.